वह क्रांतिकारी जिन्होंने अपनी युद्ध नीति से अंग्रेजों को किया था परेशान, जिसकी गिरफ्तारी के लिए अंग्रेजों ने इनाम की राशि की कर दी थी घोषणा, जिन्होंने अपने दम पर जगदीशपुर और आजमगढ़ को करवाया था आज़ाद, जिन्होंने अपनी जख्मी हाथ को खुद काट कर गंगा में कर दिया था प्रवाहित। बिहारी बेजोड़ के आज के सेगमेंट में बात एक ऐसे बिहारी के बारे में जिसके लिए अंग्रेजों ने पच्चीस हजार रुपये की इनाम की राशि घोषणा कर दी थी। बता दें कि बिहार के इस लाल से अंग्रेज इतने डरे हुए थे कि उन्होंने बिहार के इस लाल को जिंदा पकड़ने की बात कह दी थी। हालांकि अंग्रेजों को इसमें कोई खास सफलता न मिल सकी। इस दौरान उन्हें कई नामों से बुलाया भी गया। कई बार लोग उन्हें बाबू साहब तो कई स्थानों पर उन्हें तेगवा बहादुर के नाम से भी बुलाते थे। अगर आप बिहार की संस्कृति को माध्यम से इनके नाम का जिक्र करेंगे तो भोजपुरी में एक होली का गीत है, बाबू कुंवर सिंह तेगवा बहादुर बांग्ला में उड़ेला अबीर। बिहारी बेजोड़ के सेगमेंट में हम बात करने जा रहे हैं babu veer kunwar singh के बारे में। babu veer kunwar singh का जन्म 13 नवंबर 1777 को बिहार के भोजपुर जिला के जगदीशपुर गांव में हुआ था। इनके पिता बाबू साहब जाता सिंह राजा भोज के वंशजों में से एक माने जाते हैं। इनके परिवार के कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने देश की आज़ादी में अपनी प्राणों की आहुति दे दी थी। साल 1826 में veer kunwar singh के पिता की मौत के बाद जगदीशपुर के तालुकादार उन्हें बनाया गया। उनके दोनों भाई कृष्णा और अमर सिंह को उनका सिपह सलाहकार बनाया गया था। वे अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध में उनका साथ देते थे। आपको बता दें कि कुंवर सिंह के परिवार में गजराज सिंह और उमराव सिंह भी देश की आज़ादी के प्रति सक्रिय रहे। कुंवर सिंह एक राजघराने में पैदा हुए थे। ऐसे में उनके पास बहुत ज़्यादा जागीर थी और वे उस जागीर के जमींदार कहलाए। हालांकि बाद के समय में जब देश की आज़ादी में सक्रिय हुए तो उनसे जागीर पर अंग्रेज़ों ने कब्जा कर लिया, जिसके बाद कुंवर सिंह और भी अंग्रेज़ों के खिलाफ उग्र हो गए और अपना रोष उन्होंने साफ तौर पर, एक तरह से कह लें कि सीधे तौर पर अंग्रेज़ों के खिलाफ दिखाना शुरू कर दिया। कुंवर सिंह की शादी मेवाड़ के राजा महाराणा प्रताप सिंह के वंशज के परिवार में हुआ था। महाराणा प्रताप सिंह बचपन से ही अंग्रेज़ों के विरोध में काम करते रहे और देश की आज़ादी को लेकर वो बचपन से ही सक्रिय रहे। साल 1848 में जब अंग्रेज़ों के शासकों ने कंपनी में विलय करने, यानी कि राजाओं की जो सत्ता है उसे कंपनी में विलय करने की बात कही तो सभी बड़े राजा अंदर से डर गए थे। स्थिति यह थी कि केवल वीर कुंवर सिंह ही अंग्रेजों से भिड़ सके, जिसके बाद उन्होंने हिंदू और मुसलमानों को एकजुट किया। इतना ही नहीं, अंग्रेजों की इस नीति से किसान भी काफ़ी नाराज़ हुए थे और सभी राज्यों के राजाओं ने अंग्रेजों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। ये वो समय था जब राजा अंग्रेज़ों से डरने लगे थे और किसान और एक तरह से कहने के निचले तबके के लोग जो हैं वो वीर कुंवर सिंह के साथ खड़े हो गए, मोर्चा उन्होंने संभाला। तब जाकर जो है सभी राज्यों के राजाओं ने एक बार फिर से मोर्चा संभालने की जुर्रत की। इसी दौरान उन्होंने दानापुर रेजिमेंट, रामगढ़ के सिपाही और बंगाल के बैरकपुर में अंग्रेज़ों के खिलाफ हमला बोला था, जिसके बाद देश के दूसरे हिस्से जैसे कि मेरठ, लखनऊ, इलाहाबाद, कानपुर, झांसी और दिल्ली में भी आज़ादी की चिंगारी पहुंच गई थी। इसी दौरान तक बाबू वीर कुंवर सिंह इस पूरे आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे और अंग्रेज़ों को उनके घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। इन लड़ाइयों के दौरान उन्होंने वीर कुंवर सिंह ने आरा शहर और जगदीशपुर को आज़ाद करवाया। इसके बाद आजमगढ़ को भी उन्होंने आज़ाद करवाया था। बाबू वीर कुंवर सिंह को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लिए हमेशा याद किया जाता रहेगा। कहते हैं कि युद्ध विद्या में पूरी तरह से निपुण थे। उनके पास कोई भी बड़ी सेना नहीं थी, लेकिन उनके और उनकी सेना में एक बड़ा जोश था। हर बाधा को पार करने की उनमें एक क्षमता थी। उन्होंने अपनी छोटी सी सेना के साथ अंग्रेज़ों को जीना मुहाल कर रखा था। साल अठारह सौ सत्तावन के नवंबर के महीने में कानपुर में हुए एक स्वतंत्रता आंदोलन में बाबू वीर कुंवर सिंह एक बड़ी भूमिका में दिखाई दिए थे। इस दौरान देश की आज़ादी के लिए तात्या टोपे, नवाब अली बहादुर, नवाब तफज्जुल हुसैन और राय साहब पेशावर के साथ अंग्रेज़ों ने इनसे लोहा लिया। यानी कि अंग्रेज़ों के साथ साथ देश के भी ऐसे लोग थे जिन्होंने बाबू कुंवर सिंह के साथ युद्ध किया था। इसी दौरान उन्होंने 26 मार्च अठारह सौ अंठावन को आजमगढ़ को पूरी तरह से अपने कब्जे में ले लिया। अंग्रेज इतिहासकार होम्स ने वीर कुंवर सिंह के बारे में लिखा है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय बूढ़े राजपूत ने अंग्रेजों की सत्ता को हिलाकर रख दिया था। यह अच्छा था कि युद्ध के समय उसकी उम्र 80 साल की थी। अगर वो जवान होता तो अंग्रेजों को अठारह सौ सत्तावन में ही भारत छोड़कर भागना पड़ता। इसके बाद 2 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को मेजर आयर ने आरा के बीबीगंज के पास में बाबू वीर कुंवर सिंह पर हमला बोल दिया। उनके पास सेना की इतनी बड़ी टुकड़ी नहीं थी कि वे सीधे तौर पर अंग्रेज़ों से भीड़ पाते, लेकिन उन्होंने लड़ाई लड़ी और आखिर में जब उन्हें लगा कि हमारी फौज हार जाएगी, हम हार जाएंगे, तब जो है वो किले से छोड़कर महिलाएं और सेना के साथ निकलकर बाहर चले गए। जिसके बाद एक बार फिर से उन्होंने जगदीशपुर पर अंग्रेज़ों का कब्जा हो गया। 20 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को आजमगढ़ फतह के बाद वीर कुंवर सिंह Ballia पहुंचे। 22 अप्रैल का दिन था, सुबह का समय और शिवपुर घाट से वे नाव के रास्ते गंगा के उस पार जा रहे थे। इसी दौरान अंग्रेज़ों की नज़र उन पर पड़ गई और अंग्रेज़ों ने गोली चला दी। अंग्रेज़ों की एक गोली उनके हाथ में लगी, जिसके बाद उन्होंने यह कहते हुए अपने बाएं हाथ से अपनी हाथ गंगा में प्रवाहित कर दी। इस दौरान वे बुरी तरह से घायल हो गए। इतने घायल होने के बाद भी उन्होंने यूनियन जैक का झंडा उतार दिया था, यानी कि वे अपने कार्य में सफल रहे। जिस कार्य को लेकर वो Ballia पहुंचे थे, उन्होंने यूनियन जैक का झंडा ऊपर से नीचे कर दिया, लेकिन वे इतने जख्मी हो गए थे कि वे अपने दर्द को सहन नहीं कर पा रहे थे। 26 अप्रैल अठारह को देश की आज़ादी का यह मतवाला हम लोगों को छोड़कर इस दुनिया से विदा कह गया। और इस तरह से अठारह की क्रांति का एक महान योद्धा बाबू वीर कुंवर सिंह हम लोगों के बीच से अलग हो गए। वो ठीक ही था कि अंग्रेज़ इतिहासकार ने लिखा था कि अगर इसकी उम्र 80 नहीं हुई होती तो यह अंग्रेज़ों को नाक में दम कर दिया होता। और जितनी भी लड़ाइयाँ इन्होंने लड़ी वो सब लड़ाइयाँ इन्होंने अपने दम पर लड़ी और एक छोटी सी सेना के साथ इन्होंने मजबूत अंग्रेज़ों को हिला कर रख दिया था। और चलते चलते आपको एक सवाल के साथ छोड़े जाता हूँ कि बाबू वीर कुंवर सिंह का वो कौन सा पक्ष है जिसे जो आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।